नमस्कार, तो मैं आजकल बड़ा कंफ्यूज चल रहा हूँ और उसकी वजह है हमारे आदरणीय Igor Stimac साहब। मतलब वो भाई बोलते कुछ और है, करते कुछ और है, है ना। वो क्या स्टेटमेंट देते हैं और इम्प्लीमेंटेशन कुछ और ही दिखता है। तो समझ में नहीं आती कि मतलब फिर वो बोला क्यों था अगर करना यही था, है ना। ये मैं बड़ा कंफ्यूज चल रहा हूँ। और हाल ही में जो उन्होंने और चीज़ें करी, जो अभी रिसेंट जो चीज़ें करी, उससे तो और मैं एकदम, मेरा दिमाग है ना वो आजकल इधर उधर चल रहा है काफ़ी, ये क्यों, कैसे और क्या हो रहा, क्या रहा है, मतलब ऐसा। तो मेरा दिमाग है ना, मेरा दिमाग कह रहा है कि कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन है, सॉल्यूशन कुछ पता नहीं, और सॉल्यूशन जो मिला तो साला क्वेश्चन क्या था पता नहीं। तो क्वेश्चन ये है कि भाई indianfootball की टीम आप कैसे बनाओगे afcasiancup के लिए, और सॉल्यूशन उसका ये है कि भाई आप कंफ्यूजन में हो <laughs> ठीक है। तो वो एक चीज़ ऐसी आ रही है। तो मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, उसके पीछे वजह है। वजह यह है कि आपने अभी देखा कि रिसेंट में स्टिमिच साहब ने बोला कि मैं ईशान पंडित से काफ़ी एक्सपेक्ट मतलब लगा रहा हूँ, आशीष राय से लगा रहा हूँ, ठीक है। चलिए आशीष राय का तो थोड़ा सा केस पुराना हो गया कि चलो आपने राहुल भेके को लिया लेकिन आशीष राय को नहीं लिया, बाप रे बाप, चलो वो चीज़ को मैं समझ लेता हूँ कि चलो हो गया, नहीं लिया, ठीक है, अगले इसमें लेंगे। अब भी उन्होंने बोला था कि मैं ईशान पंडित से काफ़ी एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, एकदम प्रॉपर नंबर नाइन और वो है ना स्ट्राइकर फॉरवर्ड और ऐसा प्लेयर है, ठीक है, ऐसा बोला था। अब हमको खबर आती कि मनवीर सिंह इंजर्ड हो जाते हैं, जो कि एक कायदे से देखा जाए तो एक्चुअल में एक फॉरवर्ड प्लेयर है, लेकिन उनको विंगर वगैरह पे भी खिलाया जा सकता है, ऐसे ऐसे प्लेयर है, ठीक है, क्वालिटी रखते हैं वैसे। अब जब मनवीर सिंह जो है वो इंजर्ड हो जाते हैं, ऐसा खबर आती है, ठीक है। अब हम, मुझे लगा कि अब मनवीर सिंह बाहर गया तो अब तो पक्का ईशान पंडित को बुलाया जाएगा अगर ऐसी केस में है ना, लेकिन सहल अब्दुल समद को बुलाया जाता है। अरे भैया ये मतलब मैं समझा नहीं भावना को। एक तो सहल अब्दुल समद स्ट्राइकर है ही नहीं, वो बंदा है भाई मिडफील्डर, वो स्ट्राइकर पे खेलता है तो बस वो यूँ ही खेल लेता है, उतना मजा नहीं आता मेरे को तो उसको एज ए स्ट्राइकर देखे ना। वो मिडफील्डर जब खेलता है ना तो उसके अंदर वो दिखता है कि हाँ यार ये बंदा है, तो लोग उसको जो बोलते हैं कि हाँ ओजिल जैसा, ओजिल जैसा, तो इसलिए बोलते हैं क्योंकि मिड में अच्छा खेलता है, है ना। और जब जब उसने मिड में खेला है तब तक मुझे बहुत अच्छा खिलाड़ी लगा है वो। अब आप उसको लेके आ गए हो मनवीर सिंह की जगह पे, मतलब क्या आप उसको नंबर नाइन खिलाओगे? अरे भाई हाँ उसने गोल मार दिया था सैफ कप में भी और हाँ, है ना, लेकिन वो अफगानिस्तान के अगेंस्ट भी एज ए सब्सटीट्यूट आके मान लेते हैं, लेकिन एक्चुअल में बंदा है नहीं ना, लेकिन वो फॉरवर्ड वो है, उसकी अगर आप उसके अंदर से अच्छा आप निकालना चाहते हो काबिलियत, अच्छी पोटेंशियल, तो वो मिड में निकलेगी, ऐसा सबको लगता है। और इस साल तो वो उतना खास चला भी नहीं है isl में। तो ये जो चीज़ रही भाई उतनी खास समझ में आई नहीं, मतलब मैं तो काफ़ी इस चीज़ को लेकर कंफ्यूज हुआ, ठीक है। और मेरे ख्याल में आप भी ये सोच रहे होंगे कि ऐसा क्यों और क्या सोच के कर रहे हैं Igor Stimac साहब, और जो बोलते हो करते नहीं, कुछ और ही करते हैं, ठीक है। चलिए अब इसके ऊपर और क्या बोल सकते हैं, ऐसी चीज़ तो हम लगातार देखते आ ही रहे हैं, है ना।
लेकिन अभी हाँ कुछ और भी चीज़ें हैं कि हम किंग्स कप में जाने वाले, जिसके ऊपर हम एक प्रॉपर वीडियो बना के बात करूंगा, किंग्स कप कैसा और कितना हमको उसमें है ना एक्सपीरियंस मिल सकता है, तो उसके ऊपर बिल्कुल एक सेपरेट वीडियो हम बात करेंगे। और उसके अलावा हमारी जो indian womensfootballteam है सीनियर उज्बेकिस्तान से खेलने वाली शाम को, और सेम टाइम पे है ना हमारा जो वो क्या बोलते हैं सैफ कप का रसिया से भी मैच है अंडर 17 का, तो अब वो सेम टाइम पे क्लैश हो जाएगा, है ना। किर्गिस्तान का भी मैच है, हमारी सीनियर वुमेन्स टीम का भी मैच है और अंडर 17 का भी रसिया से मैच है। तो मेरे ख्याल में तो ज़्यादातर लोग अब किर्गिस्तान के मैच को इंपॉर्टेंस देंगे, लेकिन अगर आप देख सकते हैं है ना इधर उधर करके, तो कोशिश कीजिएगा कि तीनों मैच थोड़ा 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 कैसे भी करके, लेकिन ज़्यादा तो इंडिया मेंस टीम पे फोकस रहेगा, मुझे पता है। तो इस तरीके की कुछ बात जो थी मेरे दिल में वो मैं कहना चाहता था कि है ना India Team को लेकर काफ़ी कंफ्यूजन हो रही है कि एक्चुअली में कौन से प्लेयर को किधर खिलाना चाहते हैं, कौन एक्चुअल में कौन सी पोजीशन का प्लेयर है। भाई ईशान पंडित को क्यों नहीं लिया? ईशान पंडित एक्चुअल अगर आपकी नज़र में आपने खुद स्टेटमेंट देते हो कि वो प्लेयर सब कुछ काबिलियत रखता है ना, बिल्कुल फिजिक और सब कुछ है उसके पास, तो भाई यहाँ उसकी ज़रूरत हो सकती थी ना किर्गिस्तान जैसी टीम के अगेंस्ट, तो नहीं, लेकिन आप तो कुछ और ही सोच लेते हो। तो चलिए, मैं तो काफ़ी कंफ्यूज था इस चीज़ को लेकर, और आप भी, मैं आपकी राय जानना चाहूँगा, आपके थॉट्स जानना चाहूँगा इस चीज़ को लेकर कि आप क्या बोलते हो। और हमारी वुमेन्स टीम जो उज्बेकिस्तान से खेलने वाली है, उज्बेकिस्तान जो है भाई काफ़ी टफ टीम है, मतलब इंडिया से बेटर टीम आप मान सकते हैं, लेकिन उनका फॉर्म भी बोलेंगे तो उतना कोई खास नहीं चल रहा है, और India Team का भी फॉर्म कुछ खास नहीं चल रहा है। तो दोनों है ना एकदम ऐसा समझ लो कि हाँ दोनों खेलने तो वाली है, लेकिन उज्बेकिस्तान का पलड़ा थोड़ा सा भारी भी कह सकते हैं, क्योंकि हमारी एक तो कुछ की प्लेयर्स है वो भी आप बोल सकते हैं कि नहीं खेल रही है, तो इसलिए थोड़ा सा है ना अभी अपने जॉर्डन वगैरह से भी हार गए यार, है ना क्या ही बोलने फिर। तो उस वे में भी आप देखेंगे तो हो सकता है कि मैच में पॉजिटिव रिजल्ट हमको मिले ना मिले, मैं थोड़ा सा डाउटफुल हूँ। बाकी रसिया वाला जो मैच है अंडर 17 का, वो काफ़ी इंटरेस्टिंग हो सकता है अगर हम उसमें जीत दर्ज कर लें तो। तो देखते हैं उसमें क्या कर पाते हैं। बाकी आप शाम को भाई मैच देखने के लिए एकदम रेडी रहिएगा, पूरा काम छोड़ के आज इंडिया के लिए आपको टाइम देना है, भारत का मैच किर्गिस्तान के अगेंस्ट, ठीक है। तो आपकी जो भी राय, थॉट्स जो भी आपके दिमाग में हो, ये अभी जो रिसेंट फिर से जो है ना कुछ सिलेक्शंस हुए हैं, एकदम एंड टाइम पे सहल अब्दुल समद को बुला लिया जाता है, अरे खतरनाक। चलिए वो इंजरी की वजह से बुला लिया जाता है, समझ जाते हैं बात को, लेकिन सहल को मनवीर की जगह पे क्यों बुलाया जाता है वो मैं समझना चाह रहा हूँ। बाकी तो सब चीज़ क्लियर है, आप बोल भी सकते हैं कि हाँ सहल को आजकल स्ट्राइकर बना दिया गया है, तो वैसा भी आप सोच सकते हैं। तो जो भी आपको लगता है आप जरूर कमेंट में लिख के जरूर बताइएगा मतलब। और इसी तरह भारतीय football को सपोर्ट करते रहिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।